आज दोस्तों आप लोग को भीजिट कराने वाले हैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुन्दर एक जार्खन का मन्दिर जिसका नाम है बंधूर्गा और यह बोला आजता है कि यहाँ पर जो भी मननत मांगा जाता है वो पूरा होता है तो चलो आप लोग को लेकर के चलते हैं बंदूरगा मंदिर हलो एब्रिवान कैसे हैं आप लोग आई हो पच्छे ही रहेंगे बाकि में शुभा आप लोग को स्वागत करें दोस्तों नियू ब्लोग में तो कुछ दिन पहले आप लोग देखे थे दोस्तों हम लोग हनुमान बाटी का गये थे पूरा पूरी फेमिली का साथ में तो आज भी हम लोग एक ऐसे जगा में जा रहे हैं जो बहुत जिदा मसूर है और वो भी दोस्तों मंदिर ही है यानि कि धाम जगा है और हम लोग जा रहे हैं पूरा फेमिली का साथ में तो आप लोग को मंदिर का नाम भी जानने के लिए मिलेगा और लोकेशन भी हम लोग का बड़ी दीदी का तो लोग आ रहे हैं गाड़ी ले करके और उसी गाड़ी में हम लोग जाने वाले हैं जारखन तो ये देखो हम लोग का गाड़ी आ गया दीदी लोग भी आ गये हैं और ये बक्रा को हम लोग ले करके जाने वाले हैं पूजा के लिए चलो आप लोग को बाबू से मिलाते हैं और लगाई लगाई ना साथ लगाई ये ना सार लगाई ये ना सार उल्टा लगाता है टो फणिल दूस्तों हम लोग पहुंचने वाले है बंदूर्गा तो यहां से लगभग दो किलो मेंटर जूरी में हैं तो हम लोग सुपे में ही निकले थे बंदूर्गा आप लोगो बताए नहीं थे कि मंदिर का नाम क्या है हम लोग जाने वाले हैं अभी बंदूरगा, दो किलोमेटर यहां से दिखा रहा है, तो यहां पर आप लोग देख सकते हो बड़ा सा गेट जिसमें जायमा बंदूरगा लिखा हुआ है, तो यहां पर हम लोग ले रहे हैं पूजा का समान सब, यहां पर बोर्ड दिखाई दे आज दोस्तों, आप लोग को भीजित कराने वाले हैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुंदर आप ज्यारकन का मंदिर जिसका नाम है बंदूरगा और बुला जाता है कि यहां पर जो भी मननत मांगा जाता है वह पूरा होता है तो चलो आप लोग को ले करके चलते हैं बंदुर्गा मंदिर तो यहां से आम लोग प्रवेस्ट करने वाले हैं तो फिलाल हम लोग का तियारी चल रहा है बाबु को नहलाया जा रहा है मेरा पीछे में हम लोग का फेमिली है और बोला जाता है कि यहां पर जो भी मननत मांगा जाता है वो पूरा होता है तो आप लोग को बता दे कि हम लोग का भी मननत पूरा हुआ है जिसका बेज़े से हम लोग यहां पर आये हैं और साथ में हम लोग बक्रा भी लेकर के आए हैं एक्चुली में बक्रा का पूजा यहां पर ही जातर होता है तो हम लोग पहले आए हैं अभी हम लोग का एंट्री हो रहा है तो फिलाल हम लोग मंदिर एंट्री कर रहे हैं और यहां पर हम लोग का चल रहा है पूजा का त्यारी तो सबसे पहले हम लोग यहां पर पूजा करेंगे और यहां पर हम लोग का पूरा पूरी फेमिली और इधर में है पूजा का समान और एक कौन है तिधर है मंदिर तो चलो सबसे पहले हम लोग पूजा उजा करते हैं उसका बाद में आप लोग को दिखाते हैं मंदिर बकरा को मंदिर का अंदर में लिया जाएगा पूजा उजा किया जाएगा पर आप लोग बाबू को देख सकते हैं कैसे जड़ रहा है और इधर मेरा पूरा फेमेली पूजा के लिए रेडी हो चुके हैं बकरा को टिकाउ का लगए जाएगा भी और फूलूल चड़ाए जाएगा फिर उसका बाद में बली दिया जाएगा थे मामा ने पूजा को रिचन देखता हूँ तो फनेले हम लोगा मंदिर का अंदर में पूजा हो गया बटे हम लोगा जो नडियर जो है उसको बाहर में ही फुटाना है और इसको देखा कि ठीक्वा थीखा कि दोस्तों हम लग सब से पहले आए थे हाँ और हम लोग का पेहला ही नंबर था जिसका वेशे से आंग जल्दी पलती ही पूझा खतम हो गया अभी हम लोग घर भी जाएंगे कि घर जाने का बाद में हम लोग को यहां से जो परशादी लेकर के जा रहे है उसको बनाना है फिर सभी गाव सप में जितना भी है हम लोग का मेहमान सब उनको इन्भाइट किया गया है और वहाँ पर सभी लोग को परशादी दिया जाएगा तो और एक बर आप लोग को और एक जलक दिखायते हैं मंदिर का तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो काफी प्यारा लग रहा है मंदिर बहुत ही जदा नामी नामी मंदिर है तो कभी आप लोग सुने होंगे बढदुर का मंदिर बोल करके बोला जाता है तो यहाँ पर दसन करने के लिए और दसन करके जा रहे हैं। तो फ़नेले हम लोग का पुजा ओजा खतम हो गया और अभी हम लोग निकल रहे हैं घर। कि वहाँ पर हम लोग को बनाना है सभी सब्जे उग्जे परसादी सब तो अभी फिलाली में टाइम हुआ है साड़े दस की जारा हो रहा है तो हम लोग जा रहे हैं घर। तो फुजा तो कम्टेट हो गया अभी हम लोग भाएंगे नास्ता और बाबू देखो। गर में आते हैं हम लोग काम सुरू हो गया है क्योंकि यह नहीं करेंगे तो थोड़ा सा लेट हो जाएगा। फिल्याल अभी काटा छटा चल रहा है और बहुत जल्दी बन भी जाएगा और मेरे लिए तो कोई काम भी नहीं है हमको बोला गया कि दुकान में बैठो बोल करके और आप लोग को बता दे कि हम लोग का दुकान में सबसे ज्यादा सेलिंग होता है चाना का तो आप लोग और लोग सब काफी ज़दा पसंद करता है और खास करके हम बनाते हैं वो पसंद करते हैं तो मजा आता है बनाने के लिए तो चलो जब तक वो नहीं बनता है सबजी उबजी तब तक हम एडिटिंग कर लेते हैं सुवे से जितना वीडियो बनाया है उसको एडिटिंग करते झाल झाल झाल